हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर्की लेर्निंग अकेडमी जैसे कि आप देख रहे हैं डी ओई की ओफिसियल वेबसाइट को इसमें पर हम विजिट कर रहे हैं और आज डेट है 12 अक्टोबर 2022 और आज वैडनस डे की दिन आप लोग देख पाएंगे यहां पर इस ओफिसियल पर कई सारी अपडेट जारी की गई हैं और यह आप देख सकते हैं न्यू वाली जो पोर्शन है इसमें सारे नए नोटिसेज यह जारी किये गए हैं डी ओई के द्वारा और फ्रेंड्स आज आप सब के लिए एक बड़ी खुसकबर हम लेकर आए हैं क्योंकि आज की इस व मेमोरंडम यहां जारी किया गया है जोइनिंग डेट को एक्सेंड किया गया है और इसके साथ ही फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जोइनिंग के लिए नोटिस जारी किया गया है और फाइनल नोटिस दिया गया है पीजी टी सोसल साइंस के लिए पोस्ट कोड़ है 72 बाइट फाइनल नोटिस दिया गया है जोईनिंग के लिए यहां जारी के गए है जो की चार मेमोरंडम है 35 बाइट पोस्ट कोड के लिए तो फ्रेंड्स आईए एक एक करके अपडेट को हम चेक कर लेते हैं और यहां अपनी पोस्ट के रिगार्डिंग हर एक अपडेट आप देख स यहां डेट मेंशन किये गई है फाइनल नोटिस दिया गया है यह जोईनिंग के लिए कौन सी पोस्ट कोड है यह आप यहां देख लिजिएगा पीजिटी फाइन आर्ट्स फिमेल पोस्ट कोड है 84 बाइट 20 अफ्टर कंसीडरिंग दा रिक्वेस्ट दा कंपिटेंट अथ बता दिया गया है न्यू राजिंदर नगर एसवी राना प्रताब यह पिन कोड दे दिया गया है अधर्वाइज हर कैंडिडेचर विल बी कैंसल एंडोजियर विल बी रिटरन तो डी ट्रिप्लैस भी तो फ्रेंड्स यह फाइनल नोटिस आपको दिया जा रहा है जोईनि इनकी जोईनिंग डेट को एक्स्टेंड करने के लिए कोई रिक्वेस्ट अब यहां स्रिकार नहीं की जाएगी ठीक है फ्रेंड्स तो एक नोटिस यह है हमारा आईए नेक्स नोटिस को अब हम चेक कर लेते हैं और यह आप देख सकते हैं मेमोरंडम जारी किये गई है 11 अ पोस्ट कोड 35 by 20 तो इस 35 by 20 पोस्ट कोड के लिए यह मेमोरंडम यहां जारी के गए है इनको जारी किया जाता है डी ओए के द्वारा तो आप सारे मेमोरंडम को ऐसे स्क्रोल करके देख लीजेगा और आप से रिलेटिड जो है उसको आप डाउनलोड करके अच्छे से अप कर दिया गया है आपकी पोस्ट इसका पर स्केरिय ब्रेड पर कर दिया गया है और जो भी टर्म और कंडिसनस हैं जो कि आपको फोलो करनी है वो भी सब यहां बतादी गई है तो आप इन कोलम्स को अच्छे से चैक कीजएगा बिल्कुल सारे चीजह यहां पर लेकर जाना है document verification के दुरान और main चीजे हम आपको बता देते हैं 14 number column में आप देख सकते हैं self declaration आपको यहाँ पर लेकर जाना होता है और friends 19 number column में आपका venue यहाँ दिया जाता और पूरी detail mention कर दी जाती है यह आपका नेम बता दिया गया है यहाँ पर यह आपकी recruitment cell बता दीगी room number mention कर दिया गया जहां पर भी आपका डीवी कंड़क्ट किया जाएगा नियर विधानसभा metro station आपका डीवी का प्लेस दिया गया है और friends अगर आप अपने वीकल से नहीं आ रहे हैं तो मेट्रो में जाना आपके लिए एक best option कही जा सकती है ठीक है और यहाँ आप देख सकते हैं 21st October 2022 11.30 मोर्निंग में आपका यह डीवी का समय दिया गया है इसके साथ ही आप देख सकते हैं फोर current passport size photograph self declaration आपको instruction no.14 के coding acceptance of offer of appointment यह form आपको चाहिएगा और जो भी आपके educational यह technical certificates हैं डिग्रीज यह मार्क सीट हैं टेग्रीज का जो भी certificate है original और साथ ही दोनों साइट से self attested photocopies आपको लेकर जानी है और NCT का certificate आपके लिए बिल्कुल must required रहेगा इसके absence में आपका यहाँ DV cancel किया जा सकता है और अगर आपने OBC के reservation के लिए apply किया है तो आपको NCL यहाँ पर required रहेगा non-crimalier का certificate यह आपका required रहेगा friends और अगर आप यहाँ government job में हैं तो NOC भी आपको चाहिएगी इसका certificate लेकर जाना है और देखें यहाँ पर बिल्कुल bold letter में बताया गया है कि अगर आपके DV के दोरान आप appear नहीं हो पाते हैं या फिर आपका कोई reply नहीं आता है within one month from the date of the issue of this letter इस letter की issue date के one month के अंदर तक अगर आपका कोई response नहीं आता है या फिर आप यहाँ पर appear नहीं होते हैं DV में तो cancellation की procedure है वो आपकी start कर दे जाएगी और आप बिना किसी further reference के आपके candidature को cancel किया जा सकता है इसके अलावा यहाँ आप note में देख सकते हैं seven undertakings होती हैं यह जो आपको ले कर जानी होती है और यह website बता दी गई है edudel.nic.in इसमें sublink मिलेगा आपको recruitment का यहाँ से इनको आप download करके fulfill कर लीजिएगा okay friends और बाकी अपनी import से related जो भी कोई update है उसको इसी website पर आपको regularly check करते रहना है और आप हमारे channel पर भी visit कर सकते हैं क्योंकि हर update हम साथ के साथ आप लोगों को provide करा देते हैं okay friends तो आप इन सब memorandum को check कर लीजिएगा आए next notice को आप हम देख लेते हैं और यह आप देख सकते हैं देखे friends बढ़ी खुसी की खबर है आप सभी के लिए क्योंकि देखे 11 October 2022 को यह tentative date में आपका mention किया गया था TGT Natural Science female के regarding कि आपके यहाँ पर appointment orders जारी किये जाने हैं और आप देख सकते हैं as a result यह DOE ने करके भी दिखा दिया है तो देखे यहाँ पर 36 by 21 यह post code है आपका यहाँ पर यह pay scale वगरा यह सब बता दिया गया है पोस्ट ए TGT Natural Science की female की तो friends यहाँ पर देखेगा आपका जो medical examination है इसमें 2 month कस्में आपको दिया गया है provisional appointment के लिए यह आपका rules बता दिया गया इस rule के अंदर और अगर आप unfit पाए जाते हैं 2 month के अंदर तो आपकी request पर 1 month और extend करके आपको दे दिया जाएगा बट यह final opportunity होगी आपके लिए और अगर आप फिर भी unfit पाए जाते हैं तो आपका candidature cancel कर दिया जाएगा और जो OBC candidate होते हैं उनसे भी यहाँ पर declaration ली जाती है अगर आपकी कोई भी चीज यहाँ पर invalid भाई जाती है या fake पाई जाती है तो फिर आपका candidature भी terminate किया जा सकता है ठीक ह immediate effect के साथ candidature को terminate किया जा सकता है OBC candidate के लिए यह बोला गया है यहाँ पर अगर आपकी कोई भी information invalid या ineligibility के दायरे में आती है तो ठीक है friends और यहाँ देखेगा आप इसके बाद आपको directed किया गया है report करने के लिए आपके respective place पर जो भी posting का आपका place बताया गया है 10 November 2022 आप आपको यह date mention की गई है तो वन मंत का समय तकरीब आप मान लीजिएगा आपको दिया गया है अगर आप यहाँ पर report करने में fail रहते हैं तो आपकी appointment को cancel कर दिया जाएगा बिना किसी further communication के और जिन भी candidate के appointment order जारी के गए है उनके देखे employee के name यह बता दिया गया है post आपकी mention क date of birth आपकी बता दिया है category आपकी mention कर दिया है किस जगह पर आपको report करनी है यह posting place आपका इस column में दिया गया है तो आप अपने name के coding इसे check कर लीजिएगा काफी candidate हैं यह आप देख सकते हैं 74 candidate हैं जिनको की appointment orders जारी किये गई हैं और आप सब के लिए एक बड़ी खुसी की ख के लिए यह appointment order जारी किये गई हैं बिलकुल latest update है friends और यहां post code आप देख लीजिएगा 37 by 21 तो यह 2021 की recruitment हैं उनकी process start हो चुकी है और tentative date आपको DOE के दुवारा provide क्राई गई थी तो बिलकुल उसी के according यहां पर सारा system सारी process की जा रही है आप सब के लिए बड़ी खुसी की ख अब process में आ चुकी है ठीक है और इसी तरह से medical का जो यहां पर examination का दिया गया यह two month कस्म है और extend करके one month का period अगर आप fit पाए जाते हैं तो यहां पर permanent आपके appointment fix हो जाती है आपकी gourmet जो पकी हो जाती है और अगर आप unfit पाए जाते हैं तो आपके candidature को terminate कर दिया जाता है ठ यह सारी चीजे शेम ही है तकरीबन और यहां पर जो report करने का time है वो आप देख लीजिएगा यहां पर डारेक्टीर क्या गया है report करने के लिए 10 November 2022 यह date देट देगी है 10 11 2022 अगर आप फिल रहते हैं तो appointment को आपकी cancel किया जा सकता है तो friends date का आप दियान रखिएगा और यहा पोस्टिंग प्लेस इस कोलम में दिया गया है यही पर आपको जातर report करने है ठीक है friends तो यहां आप देख लीजिएगा candidates यह काफी संख्या में है जिनके appointment orders जारी किये गए है तो यह 202 candidate है जिनके appointment orders जारी किये गए है ओके friends तो आप सभी को congratulations और आएए friends next notice को आप देख लेते हैं यह भी बिल्कुल latest update है टीजिटी social science mail के regarding और postcode है 39 by 21 आप यहां देख सकते हैं यह आपका pay scale grade पे यह सारी चीज़े बता दी कही है और medical examination आपका two month के अंदर conduct किया जाएगा friends अगर आप unfit रहते हैं तो one month और extend क करके आपको यहां दे दिया जाएगा medically fit होने के लिए अगर आप fit पाए जाते हैं तो आपकी जो permanent हो जाती है अगर आप unfit रहते हैं तो फिर आपका termination कर दिया जाएगा ठीक है और OBC candidate के लिए भी यहां declaration ले लिनी जाती है कि अगर आपकी कोई भी information invalid या फिर in eligibility के दाएरे में आती है तो आपका यहां termination immediate effect के साथ किया जा सकता है 10 November 2022 को आपको report करने के लिए यहां directed किया गया है जो भी आपके posting place है तो friends यह तीन post code है के appointment orders जारी किये गए हैं बड़ी खुसी की खबर है आप सभी के लिए क्योंकि इस दिन का एक candidate को बहुत ही जाला इंतजार होता ह है जब finally वह उस मकाम पर पहुँच जाता है जिसका कि उसने सपना संजोया था तो friends आप यहां देख लीजिएगा आपके name employee name के अंदर यहां इस column में दिये गई है post आपकी बता दी गई है date of birth आपकी यहां mention की गई है category आपकी इस column में बताई गई है और posting जहां पर हुई है यह posting place आपके यहां बता दी गई है यही पर आपको report करनी है ओके तो 65 candidate है यह जिनके के appointment order जारी किये गई है आप सभी को congratulations जिन भी candidate के appointment order जारी किये गई है ओकी friends तो आप लोग देख सकते हैं अभी तक की जो भी latest update यहां जारी की गई थी वो सब हम mostly आपके साथ share कर चुके हैं एक यह extension date और दी गई है जोईनिंग की यह 6 orders जारी किये गई है अगर आप से related है तो इसको आप download करके देख लीजिएगा क्योंकि इसे भी कल की date में ही update किया गया है डी ओई के द्वारा 11.10.2022 की यह शाम की update है ओके friends तो फिर मिलते हैं किसी next update के साथ take care and thank you so much